एक समय की बात है, गांव में दीपू नाम का लड़का रहता था। एक दिन वह जंगल के रास्ते स्कूल जा रहा था। स्कूल काफी दूर था, वह धीरे धीरे चल रहा था। कुछ देर बाद जंगल को पार करके वह शहर की ओर आ गया, लेकिन उसे स्कूल जाने का मन नहीं था, इसलिए वह अपना समय एक गांव के बीच में बिताने लगा। कुछ देर वह वहां पर आराम किया। जैसे ही स्कूल के छुट्टी का समय हुआ, वैसे ही वह वहां से निकल गया। फिर कुछ देर बाद उसने जंगल के रास्ते में प्रवेश किया। जंगल काफी लंबी थी, वह चल ही रहा था। तभी उसे जंगल की ओर से बाघ की आवाज सुनाई दी। वह घबरा गया और वहां से भागने लगा। बाघ भी उसके पीछे दौड़ने लगा, लेकिन वह बाघ की चंगुल से बच गया। उसके बाद कुछ देर दीपू ने बगीचा में बैठकर आराम किया। फिर वह वहां से घर के लिए निकल पड़ा। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? अगर इस तरह के cartoon video देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल 2D tech cartoon को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।